हेलो फ्रेंड्स, आज की ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिन लोगों को Dhat rog और चिपचिपा पानी आने की परेशानी होती है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि चिपचिपा पानी आने की परेशानी क्यों होती है। तो दोस्तों, पहला है किसी को ज़्यादा nightfall हो रहा हो, दूसरा जिसने हाथ से गलत काम किया हो, तीसरा किसी ने अपना वीर्य ज़्यादा निकाल दिया हो सेक्स के दौरान और उसकी नसों में कमज़ोरी आ चुकी है, और चौथा रीज़न जो सबसे मेन रीज़न है जिससे 90% लड़के बीमार हो रहे हैं। जैसे आप अपनी गर्लफ्रेंड से बात करते हैं रात रात भर फ़ोन पर, तो उससे क्या होता है कि आपका लिंग उत्तेजित होना शुरू हो जाता है और उससे क्या होता है कि आपके लिंग से चिपचिपा पानी निकलना शुरू हो जाता है और फिर आपके लिंग की नसों में कमज़ोरी आ जाती है, और अगर आप ऐसा ही काम करते हैं तो उससे काफ़ी नुकसान होगा। तो फ्रेंड्स, इन सब बातों का आपको ध्यान रखना है जो बातें मैं आपसे करूंगा। तो चले फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। Hello friends, welcome to Ayurveda Health and Wealth. तो आप अपने दिल दिमाग को बिल्कुल साफ रखें, जो जो बातें मैंने आपको बताई हैं उनसे भी बचे रहें। और सबसे पहली बात, आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना है क्योंकि ये शारीरिक बीमारी है, इसका उपाय भी है, लेकिन उससे पहले आपको कुछ बातों का ध्यान भी रखना है। तो सबसे पहली बात, आपको वो सारी हरकतें छोड़ देनी हैं जो आप करते हैं, जैसे मास्टरबेशन यानी हस्तमैथुन, इन्हें हो सके तो बिल्कुल बंद ही कर दें, जिससे क्या होगा कि आपकी बॉडी फिर से डेवलप होना शुरू होगी। अभी क्या है कि आपने शायद और वीडियो देखी होंगी जिसमें बताया है कि भिंडी खा लो, अदरक खा लो, उससे ये बीमारी ठीक हो जाएगी। अगर ऐसा होना होता तो वो तो आप वैसे ही दिन में खा लेते हो, उससे कुछ नहीं होता। तो शायद इसी वजह से आप मेरी ये वीडियो देख रहे हो। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप पूरा भी देखना ताकि आप पूरी जानकारी के साथ यहाँ से जाओ। तो अब आप क्या करते हो कि आप डॉक्टर के पास जाते हो और कुछ दवाइयाँ ले आते हो, उसे खा लेते हो और फिर वो टॉयलेट के रास्ते बाहर आ जाती है, फिर उससे कोई फ़ायदा नहीं होता। तो शायद इसी वजह से आप इस वीडियो में मेरे साथ अभी तक बने हुए हो। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखें, स्किप न करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें ताकि आप अगली नॉलेजेबल वीडियो कभी मिस न करें। तो अब समझें इस चीज़ को कि हमें मेंटली स्ट्रांग होने की ज़रूरत क्यों है और बस हमें इस बीमारी को ख़त्म करने के बारे में सोचना है। और कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने एक साल या दो सालों से मास्टरबेट नहीं किया, तो उन्हें मेंटली स्ट्रांग होने की ज़रूरत है कि उन्हें अपना डेली रूटीन बनाने की ज़रूरत है, मॉर्निंग में एक्सरसाइज करने की ज़रूरत है, बाकी जो दवाई मैं आपको बताऊंगा उसे भी आपको लेना है। तो अब बात करते हैं कि ये बीमारी किन किन शक्लों में हमारे सामने आती है। तो सबसे पहले तनाव आया, फिर Chipchipa pani निकला और तनाव ख़त्म। अब तनाव ही नहीं आ रहा पूरे दिन में और रात को सोए सुबह उठ के देखा तो अंडरवियर में लिक्विड डिस्चार्ज, तो अलग अलग शेप एंड फॉर्म में ये परेशानियां आती हैं। तो अब बात करते हैं कि कैसे इससे ठीक किया जाए। पहली चीज़, फ़र्क इससे नहीं पड़ता कि आपने पंद्रह हज़ार की दवाई खाई, दस हज़ार की, पाँच हज़ार की, नौ सौ की या फिर दो सौ की। फ़र्क इससे पड़ता है कि जो दवाई आपने खाई है उस दवाई का कॉम्पोजिशन अच्छा है या नहीं। और अगर आपको कोई कहे कि ये आयुर्वेदिक दवाई है, टाइम लेगी ठीक होने में, तो वो एक हद तक ठीक है, लेकिन अगर आपको उस दवाई का असर पंद्रह दिन में नहीं दिखता तो उस दवाई को आप एक या दो साल भी खाएंगे तो भी उस दवाई का फ़र्क आपको नहीं दिखेगा। आयुर्वेदिक दवाई का असर पंद्रह दिन के अंदर दिखाई देना शुरू हो जाता है, तो उन नुस्खों और इन दवाइयों से ठीक नहीं हो पाएंगे। तो अब बात करते हैं कि इस समस्या में क्या खाना चाहिए। तो मसाले वाली चीज़ें बिल्कुल कम कर दें, क्योंकि जिन लोगों को ये परेशानी होती है उन लोगों को एक और परेशानी मिलती है, पेट की परेशानी, जैसे पेट का हाजमा ख़राब है, खट्टी डकार आती है और एसिडिटी होती है, तो ऐसी परेशानी उन्हें होती है। और उनमें बीस परसेंट लोग वो होते हैं जिन्हें लगता है कि उनका पेट साफ है, लेकिन ऐसा नहीं है, उनको भी पेट की परेशानी रहती है, चाहे थोड़ी कम मात्रा में हो। और जब तक आपका पेट साफ नहीं है, आप आयुर्वेदिक के अंदर कोई सी भी दवाई खा लें, वो दवाई आपको फ़ायदा नहीं करेगी। तो सबसे पहली चीज़, हमें पेट पर काम करना है। और अब बात करते हैं कि हमें क्या-क्या खाना है और क्या-क्या नहीं खाना है। तो नॉन वेज बिल्कुल नहीं खाना है, एक महीने के लिए बिल्कुल छोड़ देना है, क्योंकि नॉन वेज में डलते हैं मसाले। और अब बात करते हैं कि आपको क्या खाना है। आपको हरी सब्जियां खानी है, जैसे तुरई, करेला, लौकी, भिंडी, अरवी और दालें भी खा सकते हैं। आलू और गोभी रात में नहीं खाना है, दिन में खा सकते हैं। और रात में नहीं, दिन में दूध लेना है, क्योंकि उससे डाइजेस्टिव सिस्टम में फ़र्क पड़ेगा। तो इसी तरह से आपका ट्रीटमेंट होगा। और फल ज़रूर खाने हैं, क्योंकि इनमें ज़बरदस्त तरीके से विटामिन्स, मिनरल्स और फाइबर होता है, जो कैंसर, हार्ट डिजीज़ और डायबिटीज़ जैसी ख़तरनाक बीमारियों में कारगर साबित होता है। और बाज़ार की चीज़ बिल्कुल बंद करें, जैसे बर्गर, पिज़्ज़ा, समोसा, मोमोज़ और चाउमीन जैसी चीज़ें। फिर डिस्चार्ज के बाद एक और परेशानी आती है बॉडी में, वीकनेस यानी कमज़ोरी की परेशानी। तो घबराएं नहीं, जब ऐसा डिस्चार्ज होता है तो बॉडी में कमज़ोरी ज़रूर आती है। इसका इलाज ये है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा फल खाएं, जैसे सेब, अनार वगैरह वगैरह, बस केला नहीं खाएं, क्योंकि वो आपकी भूख को ख़त्म कर देता है। तो अब बात करते हैं कि आखिर कौन सी दवाई ले सकते हैं।
इस समस्या में जो दवाई मैं आपको बता रहा हूँ वो कई लोगों ने इस्तेमाल करी है और जिन लोगों ने इस दवाई को लिया है उन्हें इस दवाई से बहुत फ़ायदा हुआ है। और अगर वो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं तो इस वीडियो पर एक कमेंट ज़रूर करें कि आखिर कितने दिन में इस दवाई से आपको फ़ायदा दिखना शुरू हुआ था और कितने दिन में इस चिपचिपे पानी की समस्या से छुटकारा मिला। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, इस दवाई का नाम है Safoof Muqawwi. ये एक आयुर्वेदिक दवाई है। ये दवाई Dhat rog की समस्या में बहुत कारगर साबित हुई है। इस दवाई का कोर्स दो से तीन महीने का होता है। लगभग 10 से 15 दिन में इस दवाई से आपको फ़र्क दिखना शुरू हो जाएगा और हो सकता है कि पहले महीने में ही धात की समस्या से आपको छुटकारा मिल जाए और आप इसे पहले महीने में ही छोड़ दें। तो ऐसा नहीं है, आपको इस दवाई को कम से कम पूरे दो महीने तो लेना ही है, क्योंकि इस दवाई का कोर्स दो से तीन महीने का होता है, ताकि छः महीने, आठ महीने या साल दो साल बाद ये परेशानी दोबारा लौटकर न आए। तो अब बात करते हैं कि इस दवाई को आप कहाँ से ले सकते हैं। इस दवाई को ख़रीदने के लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ आपको अपना नाम, फ़ोन नंबर और अपना एड्रेस पिन कोड के साथ मेरे इस Whatsapp number पर सेंड करना होगा। लगभग तीन से चार दिन में ये दवाई आपके पास आ जाएगी और पैसे भी आपको जब ही देने हैं जब ये दवाई आपके पास आए। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि अगली नॉलेजेबल वीडियो आप बिल्कुल मिस न करें। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.